हेलो फ्रेंड्स अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आज जाए आज मैं आपको बताने जा रहे हूं तो दिजाइनर स्लीव्ट विद पाइपीन, कटिंग एंड स्टिचिंग जिसका नाप इस प्रकार है लेंथ अफ वस्लीव 17 इंच, हाफ अम राउंड 5 इंच, लेंथ अफ राउंड कट 5 इंच, विड्थ अफ राउंड कट 3 इंच, लेंथ अफ कट स्टार्ट फ्रों टॉप 1 यह मेरा ready milts suit है और इसकी यह already cut sleeves है मैं इसमें round cut डाल करके आपको stitching करना बताऊंगे उसके लिए सबसे पहले हम इसकी width का center निकालते हैं यह है 16.5 तो इसका half आ जाएगा 8 1 by 4 inch और top से हम 1 inch छोड़ते वे length में निशान लगाएंगे 5 inch क्योंकि हमारे cut की length है 5 inch अब हम यहां से भी center निकालेंगे यह 16 है 16 का half हो जाएगा 8 inch और इस line को हम ऐसे मिला देंगे यह हमारी length आ गई है अब हमने width में हमारे जो round cut है वो है 3 inch तो इस line से 3 का half 1 and a half inch इदर और 1 and a half inch इदर ऐसे दो lines लगाएंगे और इसको इस प्रकार से box बनाएंगे यह हमारी उेज़ स्थोड़ फेंगे झाल झाल अब हम इस बॉक्स का लेंथ वाइस भी सेंटर निकालेंगे फाइब का हाफ हो जाएगा टोइंडे हाफ इंच और इस लाइन को भी ऐसे मिला देंगे अब ये हमारा सेंटर पॉइंट आ गया है अब हम इसको ओवल शेप देंगे इस वरकार से अब हम आप खाई ये झाल और इस शेप से हाफ इंच अंदर एक और राउंड लगाएंगे और उस राउंड की ही हम कटिंग करेंगे ये राउंड हमारी स्टिचिंग के काम आएगा अब हम इस इनर राउंड की कटिंग के अब हम इस इनर राउंड की कटिंग करेंगे इस प्रकार हम ये राउंड की कटिंग कर लेंगे ये करने के बाद मैं नेक्स्ट प्रोसीड करते हूं कटिंग करने के बाद अब हम सबसे पहले इसके आम राउंड पर राइट तरफ इस प्रकार फोल्ड करके ये लैस लगाएंगे लेश्ट चिछ करने के बाद अब हम ये पाइपील लेंगे और राइट साइड में इस प्रकार रखेंगे इस राउंड के सेंटर में और इसको थोड़ा सा ऐसे फोल्ड कर देंगे और इस लाइन के उपर ये देखते हुए इस पाइपील को इस इस राउंड मैनर में सिलेंगे पाइपीन हमारी बाजु की इस साइड होनी चाहिए यह मिलकट से अपोजिट साइड में अब हम इस लाइन के उपर इस पाइपीन को इस परकार सिलेंगे के लिए और, के लिए आ ही पाइपीन के लिए पलिएर आ रहे, के लाइपीन के लिए हमेपीना ओग में से ली साइपीन की बहु 에नовые खरतों में से तुरन इसे, इस दाते हो, आ रहां से तुरन ा vậy? इस चम्तर आ आ रहा हम इस आ इस बाल Arctic में स। CP में दाप है इसी प्रकार हम दूसरी सेट की बाजू की पाइपीन भी सिलेंगे राउंड में पाइपीन स्टिचिंग करने के बाद अब हम इसमें हलकी कट्स लगाएंगी और ध्यान रहे हमारी स्टिचिंग इस कटिंग के दौरान ना कटे ये कट्स लगाने के बाद मैं नेक्स्ट प्रोसीड करती हूँ कट्स लगाने के बाद अब हम इसको इस परकार फोल्ड करेंगी और इसकी साइड साइड में अब सिलाई लगाएंगे ये हमारी राइट साइड में आ जाएगा इसी परकार हम दूसरी बाजू में भी स्टिचिंग करेंगे स्टिचिंग करने के बाद इसका सेंटर निकालेंगे उसकी बाद हम इस बाजू को थोड़ा सा इधर से अंडू कर लेंगे और इस सेंटर को बाजू की इस लाइन के साथ मैच करते वे इस परकार रखेंगे और यहाँ पर हम इसकी स्टिचिंग देंगे क्योंकि यहाँ पर यह पाइपिन लगी वी है अगर हम इसको राइट तो राइट मैच करके स्टिचिंग करेंगे तो यह पाइपिन अंदर छुप जाएगे इसको इस परकार यहां रखेंगे और ऐसे स्टिच करेंगे अब हम इसको रॉंग सेड लेके जाएंगे और इसकी फिटिंग की स्टिचिंग देंगे यह कंप्लीट करने के बाद मैं इसकी एक पिक अपलोड कर दूगी अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक नए कटिंग या एक नए स्टिचिंग आसान तरीकी से समझाओंगी धन्यवाद जाइ